जॉन इब्रहम के लेटेस्ट मूवी अटैक कैसी है? क्या जॉन इब्रहम सूपर हीरो बन पाए? या फिर इस मूवी का पार्ट वू लॉंच ही नहीं होगा? एक मिनट में देंगे पूरी जानधारी जिस तरीके से अटैक का ट्रेलर लॉंच किया गया था ऐसा लग रहा था जैसे इंडिया को पहला सूपर हीरो मिल ही जाएगा सबसे पहले तो बॉलिवूट के लिए ये समझना ज़रूरी है सूपर हीरो बिना सूपर विलन के नहीं बनते बैटमैन जैसी मूवीज में बैटमैन से ज़र स्ट्रॉंग केरेक्टर होता है जोकर का एंड गेम में थैनोस को इतना पावरफुल दिखाया है कि बाकि सारे हीरो उसके सामने वीक लगते हैं मतलब कहने का ये है कि अगर आपका विलन सूपर विलन नहीं है तो हीरो कभी भी सूपर हीरो नहीं बन पाएंगे अटैक मूवी का सबसे वड़ा ड्रॉबैक है कि हमारा सूपर हीरो सामने वाले विलन को तुरंती पेल देता है मूवी में एक्शन ठीक स्थरका है पर जब बात आती है इमोशन की जॉन ने फिर से उमीदों पे पानी फिर दिया है बाकि मूवी में आने वाला हर सीन आप पहले ही गेस कर सकते हैं कि क्या होगा हम इसे ठाई स्टार देते हैं बाकि जॉन ने अनाउंस किया है कि पार्ट टू के लिए वो टाइगर श्रॉफ या फिर रितिक रोशन को लेंगे बाकि पार्ट टू के लिए रितिक रोशन या फिर टाइगर श्रॉफ में से किसे लेना चाहिए कमेंट करके ज़रूर बताईए